अब थोड़ा distance में चलते हैं and देखते हैं कि sound output कितना बड़ी हमें मिलता है सो मैं आपके सामने लाइवी प्ले कर रहा हूँ थोड़ा distance में चलते हैं, हैटपोन का यूज़ करिए हेलो फ्रेंड्स, विलकूम ओर यूट्यूब चलना, दोस्तों आज की वीडियो बहुत खास है आज हम करने जा रहे हैं, मोटोरोला के MT-80 HT51 का आउट्डोर साउंड टेस्ट दोस्तों अभी इस मोटोल का करेंट प्राइस चल रहा है, 7,999 रुपीस अगर आपको इस मोटोल को पचेस करना होगा, तो definitely मैं इस मोटोल का पचेस लिंक दिस्क्रिप्शन में दे दूँगा आप वहाँ पचेस कर लिजेगा, और दोस्तों हमने इस मोटोल की अनबोक्सिंग वीडियो, डिटेल साउंड टेस्ट वीडियो, ऑप्टिकल ऑडियो टेस्ट वीडियो, अज हम आपके लिए आउट्डोर साउंड टेस्ट वीडियो लेकर आ रहे हैं दोस्तों अगर आपको और वीडियो को भी देखना होगा, तो मैं डिस्क्रिप्शन में सारी वीडियो के लिंक दे दूँगा, आप जाकर देख लिजेगा अगर आपको इस मॉडल के साउंड को और डिटेल में सुनना है, तो जरूर साप में इस्टाग्राम पर फॉलो करिए, मैं डिस्क्रिप्शन में इस्टाग्राम की आईडि का लिंक दे दूँगा, वक्त जादा ना कवात होए, अपने आउट्डोर साउंटेस को स्टार्ट करते हैं, so let's begin! कि अनुम, को कि उ्छाग्न आफूबर साउंखजूर करी तर आफ-ो कि आईओने पाल जने थिंक अनाव आईए अरन जो कि पल्बब कर दो खूबूब हुआज थाओव लिजब एखवार्टै फ्टले कि लिजब टूवार्टै। she loves me yeah she needs to know i love her i wonder if we'll make it through this summer just want to touch like back when we were younger yeah why don't you love me love me love me touch me touch me touch me no for humanity for humanity झाल मृइब दाहिए आपको अभी तक पसंद आ रहा होगा अब थोड़ा डिस्टेंस में चलते हैं सब्सक्राइब करें अब देखें हैं कि सांड आपटूट कितना बड़िया मिलता है आपके सामने लिए वि प्लेह कर रहा हूं को अब मतविके से अब दखें हैं हेट्चोन का यूज़ करीए तो दोस्तों कैसा लगा आपको इस model का outdoor पर साउंड it 的 बतायगा मुझे control box में आया i । अब आपको पता लग गया होगा कि यह वाला model उड्यल में best है या नहीं है तो मुझे जरूर से comment करके बताएगा कि या आपको यह पसंद आया या नहीं आया चलिए अब मैं अपना live experience to be honest आपके सांद शेयर कर देता हूँ जैसा कि दोस्तो यार मनला आउट्डोर में भी इसका जो sound performance है वो हमें काफी बढ़िया मिल जाता है loudness जैसे कि मैंने थोड़ा distance में जाकर आपको test कराई loudness एक number हमें मिल रही थी और दोस्तो हमें base quality भी काफी बढ़िया मिल जाती है बर दोस्तो एक ही चीच की कमी है जो मैं आपसे हर बार हर वीडियो में बोलता हूँ कि यार अगर हम इसके base को या trouble को बढ़ाते हैं तो यार दोस्तो sound quality जो है वो पूरी वटने लग जाती है तो यार वो चीच की बस कमी है otherwise outdoor में भी इस पर हमें काफी बढ़िया sound performance मिलता है अगर आप bass या trouble को नहीं बढ़ाएंगे तो यार आपको पसंद आईगी मतलब आपका outdoor पे भी काम इससे चल जाएगा और indoor में भी यह दोस्तो बढ़िया ही है जैसा कि मैंने आपको indoor sound test में बताया ही था अगर आप इसे TV के साथ भी connect करते हैं तो तभी भी आपके लिए काफी best option है क्योंकि दोस्तों यह 5.1 home trader है एंड इस पर हमें HDMI ARC का port मिल जाता है तो TV watching के लिए भी बढ़िया है आउट्डोर में भी आपका काम चल जाएगा और आपको indoor में भी यह sound काफी पसंद आएगा है मलब इसका sound बा बार देख लिजेगा तो आशा करता हूं यह वीडियो भी आपको पसंद आई होगी अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक करिए शेर करिए अगर आप हमें फॉस्ट एंड देख रहे हैं तो प्लीज आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए स